नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 22 सितंबर गुरुवार सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। विधानसभा में प्रश्नकाल के दौरान लंपी के मुद्दे पर नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया और कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के बीच जमकर नोकझोंक हो गई। इस पर बीजेपी विधायकों ने कड़ी आपत्ति की। सदन में हंगामा हो गया। लंपी से जुड़े सवाल के जवाब से विवाद की शुरुआत हुई। नेता प्रतिपक्ष ने जब पशुपालन मंत्री के जवाब पर सवाल उठाते हुए कहा कि आपके जवाब से तो यह लग रहा है कि केंद्र राष्ट्रीय आपदा घोषित नहीं करेगा तो आप सहायता नहीं दोगे। नेता प्रतिपक्ष के इतना कहते ही गोविंद सिंह डोटासरा बीच में खड़े हुए और कहा कि केंद्र क्यों नहीं करेगा, फिर आप लोग किस लिए बैठे हैं। डोटासरा के बोलने पर नेता प्रतिपक्ष ने पूछा, आप किस खाते में खड़े हुए हो, यह किस खाते का अधिकार है, आपदा राहत मंत्री हो क्या? डोटासरा ने पलटवार करते हुए कहा, यह सदन केवल गुलाबचंद कटारिया का ही नहीं है, यह सदन जितना गुलाबचंद कटारिया का है उतना ही गोविंद सिंह डोटासरा का भी है। आपके और मेरे अधिकार यहाँ पर बराबर हैं। गुलाबचंद कटारिया और गोविंद सिंह डोटासरा में नोकझोंक के बाद बीजेपी विधायकों ने नाराजगी जताते हुए हंगामा शुरू कर दिया। महर्षि दयानंद सरस्वती यूनिवर्सिटी अजमेर की ओर से आयोजित किए जा रहे एग्जाम से पहले पेपर लीक हो रहे हैं। इस बात को यूनिवर्सिटी प्रशासन ने भी मान लिया है। प्रशासन ने अपने स्तर पर जांच शुरू करने के साथ ही अजमेर पुलिस महानिरीक्षक को भी कार्रवाई के लिए पत्र लिखा है। प्रशासन ने प्राइवेट कॉलेज पर संदेश जारी किया है। साथ ही बताया कि नकल गिरोह सक्रिय है। परीक्षा से आधे घंटे या एक घंटे पहले पेपर बाहर आ रहे हैं। इसमें यूनिवर्सिटी की गोपनीयता भंग हो रही है। गौरतलब है कि महर्षि दयानंद सरस्वती यूनिवर्सिटी अजमेर के अधीन 4 जिलों अजमेर, टोंक, नागौर व भीलवाड़ा में करीब 350 कॉलेज हैं, जहां पर करीब 3 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स अध्ययनरत हैं। इनकी परीक्षाएं 27 जुलाई से आयोजित की जा रही हैं। अलवर के रणजीत नगर निवासी व दौसा के मऊआ में पीएचसी तालचिड़ी में एएनएम पद पर कार्यरत 57 वर्षीय बीना देवी शर्मा ने खुद के घर में फंदा लगा सुसाइड कर लिया। सुसाइड नोट में साफ साफ लिखा कि पीएचसी इंचार्ज व स्टाफ ने इतना परेशान कर दिया कि तनाव में आ गई, ये मेरा आखिरी राम राम। मां की मौत के बाद 30 साल के बेटे ने बताया कि पीएचसी इंचार्ज व अन्य स्टाफ ने मां को मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा तकलीफ दी है। वहां कार्यरत एक एएनएम तो मां से यह कहती थी कि तेरे दोनों बेटे किसी दूसरे की पैदाइश हैं। चौधरी नाम के एक कंपाउंडर ने एक दिन मां के कान पकड़कर उठक बैठक तक लगवाई। मां का कई साल पहले एक्सीडेंट भी हो चुका था, उनके हाथ पैर में रॉड लगी थी, इस कारण बीमार होने पर छुट्टी नहीं देकर परेशान करते थे। इन सब कारणों के चलते मां ने फंदा लगा अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली है। इन लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
सवाईमाधोपुर में पुलिस कस्टडी से भागकर रेप के आरोपी ने सुसाइड कर लिया। पीड़िता के घर के सामने उसका शव मिला। पुलिस गत शाम ही युवक को हिरासत में लेकर थाने लेकर आई थी, लेकिन मौका देखते ही वह चंगुल से भाग छूटा। आज सुबह हॉस्पिटल के बाहर परिजनों ने हंगामा कर दिया और शव लेने से मना कर दिया। एसपी ने एक एएसआई राज रोसी और कांस्टेबल राकेश को भी सस्पेंड कर दिया है। खास बात है कि इस पूरे मामले में पुलिस महकमे के एक बड़े अधिकारी ने ही जांच पर सवाल खड़े कर दिए हैं। मामले के अनुसार हिंदवाड़ विस्थापित गांव के रहने वाले युवक मनराज ने देर रात सुसाइड कर लिया। वह पीड़िता के घर के सामने पेड़ से लटका मिला। युवक के घर वाले रवांजना डूंगर थाना स्टाफ पर पीड़िता और परिजनों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज करवाने की मांग कर रहे हैं। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी वीडियो कांड विवाद अभी थमा भी नहीं कि जालंधर की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में हंगामा हो गया। यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में एक छात्र ने सुसाइड कर लिया। केरल के रहने वाले छात्र इजीन एस दिलीप कुमार पुत्र दिलीप कुमार के कमरे से सुसाइड नोट भी मिला। पुलिस ने यूनिवर्सिटी में हंगामा कर रहे छात्रों को तितर बितर करने के लिए देर रात लाठियां भी भांजी। पुलिस पहले काफी देर मनाती रही, लेकिन जब छात्र ज्यादा ही हंगामा करने पर उतर आए तो उन्हें हटाने के लिए पुलिस ने हल्का बल प्रयोग किया। इसमें कुछ छात्रों को चोटें भी आई हैं। घटना के बाद यूनिवर्सिटी के गुस्साए छात्रों ने हॉस्टल से निकलकर रात भर हंगामा मचाया। उन्होंने यूनिवर्सिटी प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की। छात्रों का आरोप है कि जिस स्टूडेंट की मौत हुई है वह बच सकता था, लेकिन यूनिवर्सिटी में एम्बुलेंस ही देर से पहुंची। साथ ही छात्र यह भी मांग कर रहे हैं कि मृतक के कमरे से जो सुसाइड नोट मिला है उसे सार्वजनिक किया जाए। पुलिस रात भर माहौल को शांत करने की कोशिशों में जुटी रही। मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव नहीं रहे। राजू श्रीवास्तव का निधन हो गया है। राजू श्रीवास्तव की उम्र 58 साल थी। न्यूज एजेंसी ANI ने उनकी मौत की खबर की पुष्टि की है। राजू श्रीवास्तव शोबिज इंडस्ट्री का जाना माना नाम थे। उन्होंने कई फिल्मों और शोज में काम किया था। रियलिटी शोज में भी राजू ने पार्टिसिपेट किया था। राजू को मगर पहचान comedy show the great Indian laughter challenge से मिली थी। इस शो से मिली सक्सेस के बाद राजू ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा था। राजू श्रीवास्तव एक्टर, कॉमेडियन होने के साथ साथ नेता भी थे। वे बीजेपी से जुड़े थे। राजू का बिना किसी गॉडफादर के इतनी सफलता हासिल करना इंस्पायरिंग है। देश की राजधानी दिल्ली में बड़ा सड़क हादसा हुआ है। सीमापुरी इलाके में एक ट्रक ने डिवाइडर पर सो रहे 6 लोगों को कुचल दिया। दर्दनाक हादसे में 4 लोगों की मौत हो गई, जबकि 2 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों का इलाज चल रहा है। मृतकों की पहचान 52 वर्षीय करीम, 25 वर्षीय छोटे खान, 38 वर्षीय शाह आलम और 45 वर्षीय राहुल के रूप में हुई है। वहीं 16 वर्षीय मनीष और 30 वर्षीय प्रदीप घायल हैं। जानकारी के अनुसार दिल्ली के सीमापुरी में DCO depot red light को पार करते समय DLF T point की तरफ जा रहा था। देर रात तेज रफ्तार ट्रक ने सड़क के डिवाइडर पर सो रहे 6 लोगों को कुचल दिया।
जिनमें से 4 की मौत हो गई जबकि 2 लोग घायल हो गए। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। कोटा जिले के नयापुरा थाने में पुलिस की कार्यप्रणाली से नाराज होकर आत्मदाह करने वाले राधेश्याम मीना की दिल्ली एम्स में उपचार के दौरान मौत हो गई। राधेश्याम मीना के परिजन शव के दाह संस्कार को राजी हो गए हैं। पुलिस व प्रशासनिक अधिकारियों से करीब 2 घंटे चली वार्ता के बाद कलेक्ट्री से निकले, जिसके बाद मृतक के शव को लेकर अंतिम संस्कार के मुक्तिधाम पहुंचे। हालांकि प्रशासनिक अधिकारियों से वार्ता के बाद मृतक की पत्नी ने मीडिया से बात नहीं की, इस कारण ये साफ नहीं हुआ कि आखिर किन मांगों पर सहमति बनी। मीडिया से बातचीत में कलेक्टर OP बुनकर ने कहा कि परिजनों ने 60 लाख की आर्थिक सहायता व एक सदस्य को सरकारी नौकरी और मकान की डिमांड रखी थी। प्रशासनिक अधिकारियों से वार्ता करने के लिए मृतक की पत्नी व परिजन को कलेक्ट्री ऑफिस बुलाया गया था। वार्ता में ऐसे किसी कमिटमेंट से इनकार किया, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी मदद दिलाने की बात समझाई है। देश भर में 1 अक्टूबर से 5 साल से ज़्यादा एज ग्रुप का नया आधार रजिस्ट्रेशन केवल चुनिंदा सेंटर्स पर ही होगा। Unique identification authority of India ने इसको लेकर सभी देश के UIDAI service provider, registrar और संबंधित एजेंसी के मेमोरेंडम जारी किया है। DOIT अधिकारियों की माने तो एडल्ट यानी 18 साल से ज़्यादा एज ग्रुप के आधार एनरोलमेंट 100% से ज़्यादा हो गया है, जिसे देखते हुए यह निर्णय किया है। वहीं UIDAI ने जो मेमोरेंडम जारी किया है, देश की सुरक्षा में कोई खतरा न हो, इसे देखते हुए ये निर्णय लेने की बात कही है।